प्रकाश का प्रकीर्णन। बारिश होने के बाद हम आकाश में क्या प्रेक्षण करते हैं? जी हाँ, हम आकाश में कई रंगों वाला खूबसूरत इंद्रधनुष देखते हैं, लेकिन यह विभिन्न रंग कहाँ से आते हैं? हम जानते हैं कि सूर्य के प्रकाश को सफ़ेद रंग में उल्लेखित किया जाता है। जब हम इस प्रकाश को कांच के प्रिज्म से गुजारते हैं तो यह सात रंगों में विभाजित हो जाता है। इसका मतलब यही हुआ कि सफ़ेद प्रकाश की किरण अपने संगठन रंग से अलग हो जाती है। इन रंगों का समूह सफ़ेद प्रकाश के स्पेक्ट्रम को प्रदर्शित करता है। इस प्रकार सफ़ेद प्रकाश के अपने संगठन रंगों से अलग होने की घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। आइए अब हम इंद्रधनुष पर आते हैं। उपरोक्त आधार पर हम कह सकते हैं कि सफ़ेद प्रकाश का प्रकीर्णन बारिश की बूंदों से होकर गुजरता है तो इंद्रधनुष बनता है। इन रंगों को हम निम्न क्रम में देख सकते हैं। बैगनी, गहरा नीला नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। इसे अंग्रेज़ी में वाइब क्योर भी कहते हैं।